इस गमले में लगा हुआ हमारा ये कड़ी पत्ते का पौधा बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रोथ कर रहा है। पौधा बिल्कुल ग्रीन और हेल्थी है और पौधा काफ़ी घना भी है। देखने में पौधा काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, लेकिन बहुत सारे लोगों की शिकायत ये रहती है कि हमारा कड़ी पत्ते का पौधा अच्छे तरीके से ग्रोथ नहीं कर रहा है। कौन सा फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करें? काफ़ी सारे फर्टिलाइज़र इस्तेमाल कर लिए, फिर भी हमारा कड़ी पत्ते का पौधा अच्छे तरीके से ग्रोथ नहीं कर पाता है। इसके अलावा कड़ी पत्ते के पौधे को बीज से कैसे उगाएँ, कटिंग से कैसे उगाएँ, या फिर इस कड़ी पत्ते के पौधे की हार्ड प्रूनिंग कब करना चाहिए, इसके अलावा कड़ी पत्ते के पौधे को कौन सा फर्टिलाइज़र दें। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम आपको बताएँगे कड़ी पत्ते के पौधे को हार्ड प्रून कब करना चाहिए, कड़ी पत्ते के पौधे को हरा भरा और घना कैसे बनाना चाहिए, इसके अलावा कड़ी पत्ते के पौधे को बीज से कैसे ग्रो करें, कटिंग से कैसे ग्रो करें, और इसके अलावा आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे एक बेहतरीन ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र जिसके इस्तेमाल करने से आपका कड़ी पत्ते का पौधा भी हमारे इस कड़ी पत्ते के पौधे की तरह बिल्कुल ग्रीन और हेल्थी हो जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं अपने कड़ी पत्ते के पौधे को ग्रीन और हेल्थी देखना तो आज की इस वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक देखें। इसके अलावा अगर आप हमारी ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक, अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसके अलावा अगर आप कुछ जानना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं और मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। कड़ी पत्ते के पौधे को घना बनाने के लिए हम स्टार्टिंग से बात करेंगे, मतलब कड़ी पत्ते के पौधे को कैसी जगह पर रखना चाहिए, कितना बड़ा गमले में लगाना चाहिए, इसके अलावा इसकी मिट्टी किस तरीके की होना चाहिए। तो कड़ी पत्ते का जो पौधा होता है ये सन लविंग प्लांट होता है। इसको ऐसी जगह पर रखें जहां पर डायरेक्ट पूरा दिन की धूप आती हो। अगर आप इसको ऐसी जगह पर रख देंगे जहां पर डायरेक्ट पूरा दिन की धूप नहीं आ रही, थोड़ी बहुत धूप आ रही है, तो आपका जो कड़ी पत्ते का पौधा है वो अच्छे तरीके से ग्रोथ नहीं कर पाएगा। अगर आप इसको अच्छी धूप वाली जगह पर रखेंगे तो आपका कड़ी पत्ते का पौधा अच्छे तरीके से ग्रोथ करेगा और इस पर बहुत सारी पत्तियां भी आएंगी। इसके अलावा जैसे कि सर्दी का मौसम जब आने लगता है, जब कोहरा पड़ता है, तो इसका डोरमेंसी पीरियड होता है, यानी कि पतझड़ का मौसम होता है। सर्दी के मौसम में धूप की कमी की वजह से और ज़्यादा कोहरा पड़ने की वजह से ये डोरमेंसी में चला जाता है, मतलब इसकी सारी पत्तियां झड़ जाती हैं। तब ऐसा लगता है कि कड़ी पत्ते का पौधा पूरे तरीके से सूख चुका है, तो ऐसा नहीं होता है। कड़ी पत्ते का पौधा सूखता नहीं है, सिर्फ पत्तियां गिरा देता है डोरमेंसी में जाने की वजह से, यानी कि ज़्यादा सर्दी की वजह से। जैसे ही फरवरी स्टार्ट होती है तो फरवरी के लास्ट होने होने तक आपका जो कड़ी पत्ते का पौधा है फिर से नई नई ग्रोथ स्टार्ट कर देता है। तो सही समय होता है आपके कड़ी पत्ते के पौधे का हार्ड प्रूनिंग करने का। तो हार्ड प्रूनिंग का जो सही समय होता है वो लास्ट फरवरी से लेकर के लास्ट अप्रैल तक का होता है। इसके अलावा रेनी सीजन में भी आप कड़ी पत्ते के पौधे को हार्ड प्रून कर सकते हैं। साल में दो मौसम होते हैं कड़ी पत्ते के पौधे को हार्ड प्रून करने के, रेनी सीजन और लास्ट फरवरी से लेकर के लास्ट अप्रैल तक। तो जैसे कि अभी रेनी सीजन चल रहा है तो रेनी सीजन में आप अपने कड़ी पत्ते के पौधे को घना बनाने के लिए हार्ड प्रून कर सकते हैं।
लेकिन इसके अलावा जैसे ही आप कड़ी पत्ते के पौधे को हार्ड प्रून कर देते हैं लास्ट फरवरी से लेकर के लास्ट अप्रैल के महीने के दौरान तो आपके कड़ी पत्ते के पौधे पर बहुत सारी पत्तियाँ तो आ जाती हैं, लेकिन बीज बहुत ही कम बनते हैं। लेकिन अगर आप बीज चाहते हैं और कड़ी पत्ते के पौधे की पत्तियाँ कम चाहते हैं नए नए पौधे ग्रो करना चाहते हैं तो लास्ट फरवरी से लेकर के लास्ट अप्रैल के दौरान आप कड़ी पत्ते के पौधे को बिल्कुल भी कट ना करें, क्योंकि उस दौरान क्या होता है कि कड़ी पत्ते के पौधे पर फूल आना शुरू हो जाते हैं और वो फूल धीरे धीरे आने वाले समय में, यानी कि बारिश के सीज़न आते आते वो फूल फल में कन्वर्ट हो जाते हैं। जब फल में कन्वर्ट हो जाते हैं तो उन्हीं के द्वारा आप कड़ी पत्ते के नए नए पौधे ग्रो कर सकते हैं। बाहर के सीज़न में, यानी कि लास्ट फरवरी से लेकर के लास्ट अप्रैल के दौरान आपके कड़ी पत्ते के पौधे पर फूल आना शुरू हो चुके थे। अगर आपने उन फूलों को कट नहीं किया होगा तो इस टाइम वो फूल धीरे धीरे फल में भी कन्वर्ट हो चुके होंगे। जैसे कि यहाँ पर आप हमारे इस कड़ी पत्ते के पौधे पर देख रहे हैं, काफ़ी सारे जो फूल थे वो धीरे धीरे फल में कन्वर्ट हो चुके हैं। यहाँ पर जो ये काले काले कलर के आप फल देख रहे हैं, इन्हीं के द्वारा आप कड़ी पत्ते के नए नए पौधे ग्रो कर सकते हैं। लेकिन जिस टहनी पर हमने ये कड़ी पत्ते के फूलों को कट नहीं किया था तो यहाँ पर इन पत्तों की ग्रोथ बहुत ही कम है। लेकिन यहाँ पर जो दूसरी आप टहनियाँ देख रहे हैं, यहाँ पर हमने फूलों को कट कर दिया था तो ये पत्तियों की ग्रोथ काफ़ी अच्छे तरीके से चल रही है। तो ध्यान रखें, अगर आपको सिर्फ पत्तियाँ ही चाहिए तो आप फूलों को कट कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको बीज भी चाहिए तो फूलों को कट ना करें। अब हम बात करेंगे कड़ी पत्ते के पौधे को बीज से कैसे ग्रो करें। तो कड़ी पत्ते के पौधे को बीज से ग्रो कर रहे हैं तो ध्यान रखें, आपको जो बीज लेने हैं वो बिल्कुल जो पक चुके बीज हैं, जो काले कलर के बीज हैं वो लेने हैं। हल्के ग्रीन वाले या भूरे कलर के बीज नहीं लेने हैं। इसके अलावा बीज को ग्रो करने के लिए आपको कोई ज़्यादा बड़ा गमले की ज़रूरत नहीं है। हम यहाँ पर ये चार इंच के गहरा गमला ले रहे हैं। इस गमले में चलिए अब हम मिट्टी को भर लेते हैं। कड़ी पत्ते के बीज को लगाने से पहले ध्यान रखें, आपको जो मिट्टी लेनी है वो बहुत ही सॉफ्ट मिट्टी लेनी है। ज़्यादा हार्ड मिट्टी में आपका जो बीज है वो मिट्टी के अंदर पड़े पड़े गल सड़ जाएगा। इसके लिए आपको आधे अपने गार्डन की मिट्टी, आधी रिवर सैंड दोनों को मिक्स करने के बाद आप गमले में भर लीजिए। इस तरीके की सॉफ्ट मिट्टी में कड़ी पत्ते का जो बीज है वो आसानी से ग्रो हो जाता है। तो बीज को लगाने से पहले ध्यान रखें, बीज के ऊपर का जो पल्प होता है, जैसे कि यहाँ पर आप ये हमारा हाथ में बीज दो तरीके के देख रहे हैं, एक ब्लैक कलर का बीज है और एक यहाँ पर भूरे कलर का बीज है। तो जो भूरे कलर का बीज है इस तरीके का तो बीज हमें लगाना ही नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो आप ये काले कलर का बीज देख रहे हैं, इसको अगर हम डायरेक्ट लगाते हैं तब भी ये ग्रो हो जाएगा। लेकिन अगर हम इसका ऊपर का जो छिलका है इसको हटा करके अगर लगाते हैं तब ये जल्दी ग्रो होगा। इसके अलावा यहाँ पर एक बात का ये भी ध्यान रखें, बीज को लगाने से पहले इस तरीके से छिलके को हटाने के बाद एक या दो दिन धूप में ज़रूर सुखा लें। अगर आप धूप में सुखाने के बाद बीज को लगाते हैं तो आपका जो बीज है वो जल्दी ग्रोथ स्टार्ट करेगा।
बीज लगाने की बारी आती है तो बीज को आपका ज़्यादा गहरा नहीं लगाना है, एक या फिर आधा इंच गहरा लगाना है। बीज को अच्छे तरीके से लगाने के बाद अच्छी तरीके से पानी दीजिए और पानी देने के बाद ध्यान रखें आपको इसको डायरेक्ट धूप में नहीं रखना है, बल्कि ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर छनके धूप आती हो, जैसे ग्रीन नेट, या फिर ऐसी जगह पर रख सकते हैं जहाँ पर सुबह की धूप आती हो या फिर शाम की धूप आती हो। अगर आप इसको डायरेक्ट धूप में रख देंगे तो हो सकता है आपकी मिट्टी सूख जाए और आपका बीज खराब हो जाए। कुछ दिनों के बाद जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं, इस तरीके से आपका कड़ी पत्ते के पौधे बीज के द्वारा तैयार हो जाएँगे। और इस तरीके से अब आपके कड़ी पत्ते के पौधे तैयार हो जाएँ तो आप लगभग दो महीने के बाद इस पौधे को बड़े गमले में लगा सकते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है हम नीचे की पत्तियाँ हार्वेस्ट करते रहते हैं और कड़ी पत्ता लंबाई में बढ़ता रहता है। जैसे कि हमारा ये पौधा देख रहे हैं, नीचे की पत्तियाँ हम हार्वेस्ट करते रहते हैं और इस तरीके से कड़ी पत्ते का पौधा लंबाई में बढ़ता रहता है। तो इस तरीके से कड़ी पत्ते के पौधे की पत्तियाँ बहुत ही कम आती हैं और देखने में भी कड़ी पत्ते का पौधा अच्छा नहीं लगता है लंबाई में ज़्यादा बढ़ने की वजह से। तो अगर आप कड़ी पत्ते के पौधे को घना बनाना चाहते हैं, ज़्यादा पत्तियाँ पाना चाहते हैं, तो कड़ी पत्ते के पौधे को रेनी सीजन में हार्ड प्रून कर दीजिए। इससे आपके कड़ी पत्ते के पौधे पर बहुत सारी साइड ब्रांचेस निकलेंगी और धीरे-धीरे आपका कड़ी पत्ते का पौधा घना हो जाएगा। कड़ी पत्ते के पौधे को हार्ड प्रून करते समय आपको बिल्कुल भी नहीं डरना है, क्योंकि रेनी सीजन जो होता है ये बहुत ही अच्छा मौसम होता है कड़ी पत्ते के पौधे को हार्ड प्रून करने का। तो हमने यहाँ पर अपने कड़ी पत्ते के पौधे को हार्ड प्रून कर दिया है। कड़ी पत्ते के पौधे को हार्ड प्रून करने के बाद एलोवेरा का जेल जरूर लगा दें, जिससे कि आपका कड़ी पत्ते का पौधा पूरी तरीके से न सूख जाए, क्योंकि कड़ी पत्ते का पौधा कभी-कभी हार्ड प्रून करने के बाद सूख जाता है। इसके अलावा जो भी आप कड़ी पत्ते के पौधे को इस तरीके से हार्ड प्रून कर दें और ऊपर की जो टहनियाँ या फिर पत्तियाँ होती हैं इनको बेकार समझ के न फेंकें, बल्कि जो पत्तियाँ हैं वो तो आप, आप खाने में इस्तेमाल कर ही लेंगे, लेकिन इस तरीके की जो भी टहनियाँ होती हैं इनके द्वारा भी आप कड़ी पत्ते के पौधे ग्रो कर सकते हैं। कड़ी पत्ते के पौधे की कटिंग को लगाने के लिए आपको कटिंग का जो साइज है वो कम से कम तीन से छः इंच लंबा लाना चाहिए। तो यहाँ पर हम कड़ी पत्ते के पौधे की कटिंग तैयार कर रहे हैं। कटिंग को तैयार करते समय ध्यान रखें, आपको जो कटिंग लगानी है वो हार्डवुड लगानी है, ज़्यादा सॉफ्ट कटिंग नहीं लगानी है। तो जैसे कि यहाँ पर आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, इस तरीके की ये सॉफ्ट वुड कटिंग होती है। इस तरीके की सॉफ्ट वुड कटिंग ग्रो नहीं हो पाती है, बल्कि जैसे कि यहाँ पर मेरे हाथ में ये जो हमने कटिंग तैयार की है, इस तरीके की कटिंग जल्दी ग्रोथ स्टार्ट करती हैं। तो इस तरीके की कटिंग को ही ग्रो करें। कड़ी पत्ते के पौधे की कटिंग पर जल्दी रूट्स बने, इसके लिए हम एलोवेरा का जेल का इस्तेमाल कर रहे हैं। एलोवेरा का जेल कटिंग पर जल्दी रूट्स लाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो रूटिंग हार्मोन्स की जगह आप इस तरीके से एलोवेरा का जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बारी आती है कटिंग को लगाने की। तो कटिंग को लगाने के लिए आप लगभग छः इंच गमला ले लीजिए और उसमें आप मिट्टी भर लीजिए। मिट्टी थोड़ा सॉफ्ट होना चाहिए, तो हमने यहाँ पर ये छः इंच गमले में मिट्टी भर ली है। मिट्टी बिल्कुल सॉफ्ट है।
मिट्टी भरने के बाद अब बारी आती है कटिंग को लगाने की। तो कटिंग कम से कम एक ही गमले में चार से पाँच या छः के लगभग एक गमले में कटिंग लगाना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ कटिंग ख़राब हो जाती हैं तो हमें कुछ कटिंग तो मिल ही जाएंगी। तो इस तरीके से एक गमले में हम चार से पाँच कटिंग को लगा रहे हैं। इसके अलावा कटिंग को मिट्टी के अंदर आधा लगाना चाहिए। जैसे आपकी कटिंग छः इंच गहरी है, लंबी है, तो आप मिट्टी के अंदर तीन इंच लगाएं और तीन इंच बाहर रखें। कटिंग लगाने के बाद अच्छे तरीके से पानी देना चाहिए। उसके बाद ऐसी जगह रखें जहां पर डायरेक्ट धूप ना आए, बल्कि छन करके धूप आती हो। कड़ी पत्ते के पौधे को लगाते समय ध्यान रखें, आपको कड़ी पत्ते के पौधे के लिए सॉफ्ट मिट्टी का इस्तेमाल करना चाहिए, ज़्यादा हार्ड मिट्टी नहीं लेना चाहिए। इसके अलावा कड़ी पत्ते के पौधे को डायरेक्ट बड़े गमले में नहीं लगाना चाहिए, बल्कि पहले छोटे गमले में लगाना चाहिए। उस हिसाब से हर साल उसको बड़ा गमला देना चाहिए। और बड़ा गमले में ट्रांसप्लांट करने के लिए सबसे अच्छा मौसम होता है रेनी सीजन। तो रेनी सीजन में आप छोटे पौधे को बड़े गमले में ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कड़ी पत्ते के पौधे को घना बनाने के लिए। जैसे कि हमारा ये पौधा है, इस तरीके से हरा भरा और घना बनाने के लिए कौन सा फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करना चाहिए। तो कड़ी पत्ते के पौधे के लिए सबसे बेहतरीन जो फर्टिलाइज़र है वो है स्टोन डस्ट। इसके अलावा जाइम फर्टिलाइज़र। इन दोनों में से कोई भी फर्टिलाइज़र आप अपने कड़ी पत्ते के पौधे में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है स्टोन डस्ट। अगर आपके पास स्टोन डस्ट नहीं है तो इस तरीके का जो भी ब्लैक बोर्ड पर लिखने वाले चौक होते हैं इनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इनके अंदर भी काफ़ी सारा कैल्शियम होता है। कैल्शियम के इस्तेमाल करने से आपका जो कड़ी पत्ते का पौधा है वो काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रोथ करता है, काफ़ी अच्छे तरीके से आपकी टहनियाँ मजबूत होती हैं, काफ़ी सारी पत्तियाँ आती हैं। तो आपको इस तरीके से ये चौक आसानी से मिल जाएगा। इस तरीके का चौक कभी भी आप अपनी कड़ी पत्ते के पौधे में इस्तेमाल कर सकते हैं पूरे साल। कड़ी पत्ते के पौधे की मिट्टी में चौक और जाइम फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करेंगे। चौक और जाइम फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करने से पहले मिट्टी को थोड़ा हम सॉफ्ट कर लेते हैं, जिससे कि फर्टिलाइज़र का असर अच्छे तरीके से मिट्टी के अंदर पहुंचे और अच्छे तरीके से हम चौक भी मिट्टी के अंदर गाड़ सकें। तो इस तरीके से हम पौधे के चारों तरफ इस तरीके से हम ये चौक को गाड़ रहे हैं। चौक को गाड़ने के बाद अब बारी आती है जाइम फर्टिलाइज़र की, कैसे उसको इस्तेमाल करना है। तो जाइम फर्टिलाइज़र जो आपको इस्तेमाल करना है वो एक लीटर के दस एम एल फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करना है। और इस तरीके का फर्टिलाइज़र आपको किसी भी गार्डनिंग शॉप से आसानी से मिल जाएगा। आप चाहें तो इसको लोकल मार्केट के अलावा ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं, ऑनलाइन भी आपको ये आसानी से मिल जाएगा। ये पूरे तरीके से ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र होता है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। जिस तरीके से हम दूसरे फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करते हैं तो उनका साइड इफेक्ट होता है। इसके अलावा कड़ी पत्ते का पौधा खाने में इस्तेमाल किया जाता है, तो इसमें हम ऑर्गेनिक ही फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करते हैं। चलिए अब हम इसको इस्तेमाल कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम इस मग में एक लीटर पानी ले चुके हैं। एक लीटर पानी में हम दस एम एल के लगभग इस जाइम फर्टिलाइज़र को अच्छे तरीके से पानी में घोल लेंगे और घोलने के बाद हम अपने पौधे की मिट्टी में इस्तेमाल करेंगे। इन दोनों फर्टिलाइज़र को आप हर 10 से 15 दिन के अंतराल पर इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो दोस्तों, ये था कड़ी पत्ते के पौधे को हरा भरा और घना बनाने का तरीका। आज की हमारी इस वीडियो की ये जानकारी आपको कैसी लगी, इसके बारे में आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक, अगर पसंद नहीं आती है तो वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो इस वीडियो को अपने दोस्तों या फिर रिश्तेदारों के साथ भी शेयर कर सकते हैं, जिससे कि इस वीडियो का फ़ायदा आपके दोस्तों या फिर रिश्तेदारों को भी हो सके। चलिए चलते हैं, फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।